तारक मेहता का उल्टा चश्मा ये शो पिछले 13 सालों से खासी पॉपुलैरिटी बनाए हुए हैं। टीवी पे कई शोज आए और चले गए। हमने देखा है कि कुछ शोज एक साल, कुछ शोज तो कुछ महीनों में ही बंद हो गए हैं। ऐसे में 13 सालों से ये शो चल रहा है तो वो बहुत बड़ी बात है। ऐसे में अब इस शो की पॉपुलैरिटी की ज़रूरत पड़ गई है बिग बॉस को। यही कारण है कि इस शो का एक शख्स हमें जल्द ही बिग बॉस के घर में नजर आ सकता है। ये शख्स वो है जिसे जनता बहुत प्यार करती है और इस शो का एक टाइम पर अहम किरदार निभाता था। टप्पू की मैं बात कर रही हूँ, छोटे टप्पू की, यानी कि भव्य गांधी की। भव्य गांधी जो लंबे समय तक टप्पू के बचपन का किरदार निभाते आए, अभी गुजराती फिल्मों में काम कर रहे थे, लेकिन अब खबर है कि as a wild card entry Bhavya Gandhi जल्द ही बिग बॉस के घर में एंट्री लेने जा रहे हैं। कोविड के दौरान ही अभी भव्य गांधी ने अपने पिता को खो दिया था और तारक मेहता का उल्टा चश्मा इस शो के छूटने के बाद भव्य गांधी अपनी ज़िंदगी को ट्रैक पर लाने की कोशिश कर रहे थे, वेट लूज कर रहे थे और कुछ गुजराती प्रोजेक्ट्स भी उन्होंने साइन किए हुए हैं। ऐसे में अब भव्य गांधी के फैंस के लिए ये बहुत अच्छी खबर है कि वो बिग बॉस के घर में नजर आने वाले हैं। हालांकि एक बार पहले इंटरव्यू में जब भव्य गांधी से इस शो के बारे में पूछा गया था तो उन्होंने कहा था कि बिग बॉस के लिए उन्हें इतना इंटरेस्ट नहीं है, अगर एडवेंचर या स्पोर्ट्स से रिलेटेड कोई शो है, रियलिटी शो, तो उसमें वो हिस्सा ज़रूर लेंगे। अब ये देखना वाकई में इंटरेस्टिंग होगा कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो में एंटरटेन करने वाले भव्य गांधी क्या बिग बॉस के कंसेप्ट को समझ पाएंगे, क्या उस तरह से इस गेम को खेल पाएंगे।